hi guys, मैं सुरभि और मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। तो कैसे हैं आप सब? I hope so आप सब अच्छे ही होंगे। और आज मैं आपके लिए आई हूँ विदाउट कॉस्ट door mat आप अपने घर में किस तरह से बना सकते हैं, वो भी हम कैरी बैग से बनाएंगे। तो चलिए जल्दी से वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। बट उससे पहले मेरे चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो ये है मेरे पास कैरी बैग। आपके पास अगर प्लेन ना हो तो इस तरह से प्रिंटेड भी हो तो भी चलेगा, मतलब कोई भी आप के पास हो कोई भी कलर। तो ये देखिए, और मेरे पास और भी कई कलर के हैं, वाइट है, रेड है। तो इसका मैं कॉम्बिनेशन दूंगी इसको, और मैंने जो ब्लू कलर का है उसका मैं बेस बनाऊंगी। तो ये देखिए इस तरह से मैंने पहले भी diy किया था, तो देखिए मेरे पास रखा हुआ था। और इसको मैं पतली पतली पट्टी काट लूँगी। अगर आप कैरी बैग का नहीं भी बनाना चाहते हैं तो आप जैसे पुराने दुपट्टे होते हैं या पुरानी साड़ी हैं तो आप उसका भी बना सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगेगा देखने में। और मैंने जो door mat बनाया है आपको जैसे कि बहुत से को सिलाई मशीन चलाना नहीं आती है, तो आप बिना सिलाई मशीन के भी door mat अपने घर में इस तरह से बना सकते हैं, कलरफुल। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसकी पतली पतली पट्टी काट ली है। और जब मैंने इसको बनाया था तो मेरे पास दो कैरी बैग की मुझे वाइट कलर की लिया था और दो ही मैंने रेड कलर का लिया था, वरना एक से रेड कलर से काम हो गया, बन गया था। तो ये देखिए इस तरह से पट्टी काट के और इससे हम सिलेंगे इसको। मैं एक देखिए इस तरह से मैंने ट्विस्ट करते हुए इसको सिलिया है। देखिए मैंने जॉइंट डबल रखा है, जो मैंने काटा था ना वो सिंगल नहीं किया, डबल में ही, क्योंकि ये थोड़ा सा मजबूत हो गया है। तो ये देखिए इस तरह से ट्विस्ट करके और मैं इसको भी ऐसे देखिए फोल्ड हो गया है ये राउंड में, एक फ्लावर सा बन गया है ये, और मैं इसको भी जॉइंट कर लूँगी। तो ये देखने में बहुत ही अच्छा सा फ्लावर सा लगेगा और इसको बनाना ही बहुत ही ईजीली है, मतलब बहुत ही जल्दी भी बनता है, फास्ट और ईज़िली, मतलब कोई भी आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। सिलाई मशीन लीजिए, यूज़ कीजिए, ऐसा कुछ नहीं है। सिर्फ हाथ से सुई धागे लीजिए और जब आपका मन हो आप इसको इस तरह से बना सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से हाँ ऐसा फ्लावर सा बन गया है। देखिए मजबूत भी है क्योंकि मैंने डबल कपड़े का यूज़ किया है। तो ये देखिए इस तरह से मैंने कई बनाए हैं और रेड को भी मैं इस तरह से बनाऊंगी। मैंने पहले नाप लिया था जो वाइट कलर का और रेड कलर के मतलब नाप के, और मैं इसकी भी ऐसी पतली पट्टी काट लूँगी। मतलब इस तरह से door mat बहुत काफ़ी अच्छे लगते हैं। देख मैंने इस तरह से बनाया है कैरी बैग से, तो मैंने बहुत ही अच्छा कलर दिया था, मुझे अच्छा लगा रहा है। वाइट का और रेड का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लगता है, जैसे कि सूट में भी अच्छा लगता है तो हम पहनने में भी तो हमारे आंखों को बहुत ही अच्छा लगता है। तो इस तरह से मैंने आज सोचा क्यों ना इस कैरी बैग का इस तरह से door mat बनाएं। तो ये देखिए इस तरह से मैं रेड को भी इस तरह से ट्विस्ट करके इसका भी अच्छा था। देखिए मैंने इसको भी डबल किया है, मतलब काफ़ी अच्छा मजबूत रहा है डबल करके।
तो ये देखिए इस तरह से मैं इसको भी, और इसमें क्या है, मैंने कोई ऐसा नहीं है कि सेम कलर का धागा ही लें आप, क्योंकि इसमें जब हम सिलाई करेंगे तो पता नहीं चलेगी कि हमने सिलाई कैसे की है। तो ये देखिए इस तरह से ये भी एक अच्छे से फ्लावर बन गया है। इसको जब आप सिलें तो ज़्यादा टाइट मत कीजिएगा, ज़्यादा ढीला मत छोड़िएगा। ज़्यादा टाइट करेंगे तो फ्लावर ज़्यादा अच्छा नहीं लगेगा, और अगर आप ढीला छोड़ेंगे तो वो भी नहीं अच्छा लगेगा। तो आप नॉर्मली ही मतलब उसको धागे को खींचिएगा। और देखिए इस तरह से मैं दोनों को ज्वाइन कर लेती हूँ। तो ये दोनों को ज्वाइन करने के बाद ये भी बहुत ही खूबसूरत सा फ्लावर सा बन जाएगा। देखिए एक्स्ट्रा धागे की मैं अब कटिंग कर लेती हूँ। तो ये इस तरह से फ्लावर सा बन गया है। तो इस तरह से मैंने रेड के भी कई बनाए हैं और वाइट के भी बहुत सारे, मुझे काफ़ी अच्छे लगा था कलर। देखिए इस तरह से। तो अब मैं इसको देखिए बेस का, मैंने जो ब्लू कलर का बेस लिया है, कोई भी कलर मैंने ब्लू कलर का मुझे काफ़ी अच्छा लगा था क्योंकि कलर कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा मैच खा गया था। तो ये देखिए इस तरह से मैं इसको, आप चाहें तो फिक्स कर सकते हैं, आजकल मार्केट में बहुत ही अच्छे फिक्स करने का ऑप्शन है घर मशीन से हमारा और भी कई हैं फैब्रिक। और ये पट मैंने इसको सिला है हाथ से ही। तो ये देखिए इस तरह से ये आपका निकलेगा नहीं, आप मतलब आप इसको इस तरह से स्टिच कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से जॉइंट हो गया आपस में। और मैंने जब कैरी बैग भी लिया है, देखिए मैंने इसको बिल्कुल डबल में ही जैसे है एज वैसे ही रहने दिया है। इस तरह से मैं इसको स्टिच कर लेती हूँ। तो ये का देखिए बिल्कुल एक सा फ्लावर सा, क्योंकि जब हम इसको सिल लेंगे तो वो अच्छे से शेप आ जाएगी। और बाकी के मैं उस तरह से चारों तरफ लगा लूँगी। देखिए इस तरह से मैंने और भी लगाए हैं और बाकी के इस तरह से मैं इसको भी हाँ, सिल लूँगी। देखिए इस तरह से। और रेड को मैं इसके अंदर आ, आप एक साइड ही रखिएगा, क्योंकि वो क्या है अगर हम दूसरी साइड रखेंगे वो धागा दिखेगा, तो इसलिए मैंने उसको सीधे करके इस तरह से इसको थोड़ा सा इस तरह से फ्लावर की डिज़ाइन दी है, क्योंकि मुझे इसका कलर देखिए काफ़ी ब्लू है, वाइट और रेड काफ़ी अच्छा खिल के आएगा। तो ये देखिए इस तरह से मैं, और जो बीच में जो गैप है उसमें मैं वाइट कलर का, और काफ़ी अच्छा लगा और बहुत ही ईज़िली बन गया। ये मेरा कम से कम आप फ्लावर बनाने में ही आपको तीस मिनट में बन जाएगा, आपका door mat बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा। देखिए इस तरह से मैं बाकी अब इसको भी रेड कलर के में सब मैं स्टिच कर लेती हूँ। तो स्टिच करने के बाद एकदम जो गैप होगा वो भी एकदम अच्छा हो जाएगा जो देखने में। और बिल्कुल देखिए इस तरह से मैंने और किया है, बाकी भी मैं कर लूँगी।
और मतलब इसमें भी आपको स्टिच करने में कोई भी मतलब सिर्फ दो टाँके लगे हैं, मतलब काफ़ी अच्छे मजबूत हो गया है। देखिए इस तरह से मैं इसको दबा लेती हूँ और बाकी की भी मैं स्टिच कर लूँगी। तो अब ये मेरा door mat बिल्कुल कंप्लीट तैयार हो जाएगा। मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये स्टिच होने के बाद कैसा लगता है। और आप कहीं भी इसको रूम में, ड्राइंग रूम में, मतलब कहीं भी आप इसको रखते हैं तो काफ़ी अच्छा लगेगा, कलरफुल देखने में अपनी आंखों के लिए भी, और काफ़ी कॉस्टली भी नहीं है हमारा। तो ये देखिए मेरा door mat बिल्कुल तैयार है। तो आप एक बार अपने घर में इस तरह से अपने घर में बना के देखिएगा। I hope so आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे, यूज़फुल लगे, तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो से गुड बाय, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि आपको मेरे चैनल पर डिफरेंट वीडियोस देखने को मिलेंगी। Bye bye.